नमस्कार दोस्तों, मैं Sujeet Kumar Singh advance Excel training centre से आपका स्वागत करता हूं हमारे इस ऑनलाइन tutorial में। और ये जो रिकॉर्डिंग हमारी है डीवीडी की पहली रिकॉर्डिंग है। तो आज हम बताने जा रहे हैं आपकी excel की फंडामेंटल्स के बारे में, क्योंकि ये हम excel स्टार्ट कर रहे हैं तो हमें excel के फंडामेंटल्स के बारे में पता होना चाहिए थोड़ा सा। तो लेटेस्ट वर्जन तो 2019 आ गया है, लेकिन हम 2016-19 दोनों को मिक्स करके आपको सिखाएंगे ताकि आप दोनों पे कर सकें। सबसे पहले बात, जब भी आप कोई नई excel खोलते हो तो आपके सामने इस तरह का स्क्रीन आता है। इस स्क्रीन को पहले आप समझें। इसमें यहाँ पे आपके रिसेंट डॉक्यूमेंट आते हैं जो आपने बार बार ओपन किया हुआ है, या फिर आप इसमें से कोई नहीं है तो आप direct open the other workbook click करेंगे तो आपके पास माइक्रोसॉफ्ट का ओपन आ जाएगा। इसका फायदा क्या होता है कि जनरली लोग क्या करते हैं कि न्यू वर्कबुक क्रिएट करके फिर ओपन करते हैं, या कोई फाइल ओपन करके फिर ओपन करते हैं। तो आपको न्यू वर्कबुक क्रिएट करने की ज़रूरत नहीं है, आप डायरेक्टली फाइल को ओपन कर सकते हो जब आप ओपन करते हैं तो यहाँ से। दूसरी चीज, यहाँ ब्लैंक वर्कबुक है, आप ब्लैंक वर्कबुक क्रिएट कर सकते हैं। ब्लैंक वर्कबुक है ही, इसके अलावा यहाँ पे कुछ होंगे आपके tutorial, जैसे कि टूर ऑफ excel. इस पे क्लिक करेंगे तो एक फाइल डाउनलोड होगा जो कि excel के बारे में एक शॉर्ट information देता है, जैसे कि ये आपका एड ऑन, इसमें किस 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 तरह के सम कैसे करेंगे, कैसे एक जो जनरली हम लोग डेली बेसिस में यूज करते हैं उसके बारे में थोड़ा सा information आपका रहेगा। और इसी तरीके से आप अब आएंगे यहाँ पे तो आपको पिवट टेबल tutorial होगा, आप फॉर्मूले होंगे, ऐसे कई सारे ट्यूटोरियल्स होंगे आपके पास जो देख सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे बहुत सारे टेम्पलेट्स हैं, बने बनाए फॉर्मेट से इसका भी इस्तेमाल आप कर सकते हो जब भी आप नई फाइल खोलते हो। और मेरा सजेशन तो ये रहेगा कि आगे सीखने से पहले आप पहले इनके टेम्पलेट को डाउनलोड करको छेड़ो। इससे क्या होगा कि आपको आइडिया मिलेगा कि excel में किस किस तरह के फाइल और किस किस तरह के फॉर्मेट्स बनते हैं। इसके अलावा यहाँ पे आप टेम्पलेट को सर्च भी कर सकते हैं कि किस तरह से टेम्पलेट बनता है, किस तरह से इसका यूजेज होते हैं, ये आप सर्च भी कर सकते हो। यहाँ पे दिया हुआ है लिंक कैटेगरी, और यहाँ पे सर्च लिखेंगे तो सर्च हो जाएगा। लेकिन इसके लिए इंटरनेट की कनेक्टिविटी होना चाहिए क्योंकि ये इंटरनेट से चलता है। तो इंटरनेट की कनेक्टिविटी अगर है आपके पास तो इसका इस्तेमाल आप कर सकते हो।
तो चलिए हम इस टेम्पलेट के ऊपर हम बाद में अगली क्लास में जिक्र करेंगे, लेकिन फिलहाल हम बात कर रहे हैं आर्किटेक्चर ऑफ the Excel के बारे में। जैसे कि हमने एक नया ब्लैंक शीट लिया हुआ है, तो पहले Excel को समझिए। Excel का एक वर्कबुक होता है, उस वर्कबुक के अंदर कई सारे शीट्स होते हैं। डिफॉल्ट आपको 1 या 3, अगर 2013 में है तो 1, 7, 16, 19 में है तो 3 सीट आपको मिलेगा बाय डिफॉल्ट, और आप अपने नए शीट को यहाँ से ऐड कर सकते हैं। नंबर ऑफ शीट कितने ऐड करेगा इसकी कोई लिमिटेशन नहीं है। उसके अलावा आपके पास एक रो होता है, कॉलम होता है, रो होता है। रो एंड कॉलम जहां पे इंटरसेक्ट होता है वहां आपके पास एक सेल होता है, और जो भी हम data लिखते हैं इसी सेल के अंदर लिखते हैं, चाहे data करैक्टर हो या न्यूमेरिक हो, तो हम यहीं पे लिखते हैं इसको। अब जैसे यहाँ पे हम लिखेंगे data को उसी तरह से ये हमारा मूवमेंट होगा, राइट। इसी तरह से आपका मूवमेंट होगा, और हर एक सेल का अपना एड्रेस होता है। तो एड्रेसिंग system को भी हम आगे क्लासेस में समझेंगे, लेकिन पहले हम बात कर रहे हैं कि Excel की help के ऊपर। जैसे कि आपने नया Excel शुरू किया है और शुरू करते ही मुझे पता करना है कि इसमें कौन कौन से नए मतलब कौन से पर्टिकुलर ऑप्शंस का हमें उसकी help या उसके बारे में नॉलेज, ज़्यादा नॉलेज कैसे मिलेगा। जैसे मान लीजिए कि मैंने आपको कंडीशनल फॉर्मेटिंग पढ़ाया, लेकिन 6 महीने बाद, सालों बाद आप कंडीशनल फॉर्मेटिंग को भूल चुके हैं, तो आपको कंडीशनल फॉर्मेटिंग के बारे में कैसे पता चलेगा? जैसे उस पर कर्सर ले जाएंगे, कर्सर ले जाते हैं आपको यहाँ पे शॉर्ट नोट्स दिख जाएगा। इससे भी आपको आइडिया नहीं लग रहा है तो आप यहाँ टेल मी मोर पे जाएं और Excel का help खुल के आ जाएगा, और Excel help में आपकी चीज़ें, सारी चीज़ें यहाँ मिलेगी। अब क्वेश्चन यहाँ आता है कि हम help में क्यों, जनरली तो लोग गूगल पे सर्च करते हैं, लेकिन गूगल पे जो चीज़ें आप सर्च कर रहे हैं वहाँ पे जो चीज़ें दी गई है वो हम जैसे आप जैसे लोगों ने डाला हुआ है, वो प्रूफ रीड नहीं है। तो आपको एक प्रूफ रीड के साथ चाहिए कि हाँ ये कैसा ऑप्शन ऐसा होना चाहिए, तो उस केस में आप Excel help में जाके सर्च कर सकते हो। Excel help आपके लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद होगा। उसके बाद अगर हम इसमें आगे बढ़ते हैं कि Excel help में और क्या किया जाता है, जैसे कि मुझे लिमिट की बात हुई कि मैं इसकी कोई लिमिटेशन नहीं है, तो इस तरह की लिमिट्स कैसे सर्च किए जाएंगे, तो Excel help में ही आपको यहाँ पे लिमिट्स को सर्च करें, लिमिट्स और एक्सेलिफिकेशन एज लिमिट्स, ये आपका हर पार्ट का मैक्सिमम लिमिट है। तो इसको एक बार आप कैजुअली स्टडी कर लीजिएगा। अब हर एक चीज़ के बारे में जानना ज़रूरी नहीं है, लेकिन हाँ, अगर आप इसके बारे में नॉलेज है आपके पास तो आपको काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट होगी अगर आपने इसका इस्तेमाल किया। तो लिमिट्स क्या है कि आपको बताएगा कि कौन सा कौन सा चीज़ कहाँ पे किया जा सकता है और किया नहीं जा सकता है, और लिमिट्स को निकालेंगे कैसे ये भी आपको हमने बता दिया। अब हम बात करते हैं कि अगर लिमिट्स को ही हमने निकाला है तो लिमिट्स की जैसा क्या हम शॉर्टकट लिस्ट को निकाल सकते हैं। ये हमारा लिमिट्स हो गया। तो शॉर्टकट लिस्ट को निकालने के लिए कैसे निकालेंगे, तो यहाँ पे हमारे पास जहाँ पे आपने लिमिट सर्च किया था वहीं पे हमारे पास शॉर्टकट्स हैं। तो शॉर्टकट्स को भी हम सर्च करते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे देखिए keyword shortcuts for Excel Windows, इस पे क्लिक किया हमने और हमारे पास Excel के शॉर्टकट्स के लिस्ट भी आ गए। जितने भी शॉर्टकट्स हैं सारे लिस्ट आ गए। तो अब बात आती है कि शॉर्टकट का इस्तेमाल हम क्यों करते हैं। देखिए हर एक ऑप्शंस का शॉर्टकट डिफाइन होता है। जैसे कंट्रोल सी करते हो तो कंट्रोल सी, जैसे यहाँ पे इसका कॉपी है लेकिन हम लोग कंट्रोल सी कर देते हैं। तो शॉर्टकट से बेनिफिट क्या होता है कि आप पूरा काम अगर शॉर्टकट से करते हो, मोस्टली काम अगर शॉर्टकट से करते हो तो आपका काम जो है माउस का अपेक्षा कीबोर्ड से या शॉर्टकट से आपका ज़्यादा होगा, ज़्यादा फास्ट होगा, ऐसा रिसर्च में पाया गया है। लेकिन एक बात यहाँ पे और आती है, क्या हर काम हम शॉर्टकट से कर सकते हैं? कभी कभी ऐसे है कि बहुत सारे शॉर्टकट्स के की नहीं होते हैं, बहुत सारे शॉर्टकट्स के हमारे पास की नहीं होते हैं, तो वो कैसे करेंगे? तो आप जैसे अपने कीबोर्ड का ऑल्ट की प्रेस करेंगे आपका ऊपर का जो मेनू बार है वो एक्टिवेट हो जाएगा। जैसे यहाँ देखिए file menu, home, insert, page layout, formula, data, review, view, developer, ये सारा एक्टिवेट हो गया। तो जैसे कि मान लीजिए मुझे होम मेनू बार में जाना है तो मैं H दबाऊंगा क्योंकि इसके सामने H है, H को हमने दबाया तो होम मेनू बार के अंदर जितने भी फीचर्स है वो सारे एक्टिवेट हो गए। उसी तरह से मुझे इसमें मान लीजिए कि बॉर्डर अप्लाई करना है या कलर अप्लाई करना है, तो बॉर्डर अप्लाई करके B किया और इसके अंदर जितने भी बॉर्डर है वो बॉर्डर आपका हाईलाइट हो जाएगा। ऑल बॉर्डर ए दबाइए, आपका बॉर्डर ए हो जाएगा। तो ऑल्ट की से हम होम मेनू बार में कहीं भी जा सकते हैं। उसके अलावा देखिए कीबोर्ड में आपको एक राइट क्लिक का बटन होगा कंट्रोल ऑल्ट के बगल में, तो राइट क्लिक भी कर सकते हैं। और जैसे आप राइट क्लिक करेंगे यहाँ नीचे देखिए जितने भी ऑप्शंस है हर एक के नीचे डैश लगा हुआ, अंडरस्कोर लगा हुआ है, लाइन लगा हुआ है।
ये क्या है, ये आपके शॉर्टकट। जैसे मुझे फॉर्मेट सेल पे क्लिक करना है तो माउस से मैं न करके कीबोर्ड का F press करूंगा, क्योंकि F के नीचे लाइन है, तो हमारा फॉर्मेट सेल क्लिक हो जाएगा। अब टैब में प्रेस करूंगा तो इसके अंदर हम मूवमेंट कर लेंगे। हम कंट्रोल टैब करेंगे तो इसके दूसरे टैब पे चले जाएंगे और इसके अंदर भी अपना काम करेंगे। अगर किसी चेकबॉक्स पे क्लिक करना है तो स्पेस, नहीं क्लिक करना है तो स्पेस नहीं करेंगे। और कंट्रोल टैब से हम आगे के टैब से अलाइनमेंट से फॉन्ट में आ गए, वापस अलाइनमेंट में आना है तो कंट्रोल शिफ्ट टैब करेंगे, क्योंकि शिफ्ट हमेशा रिवर्स का काम करता है। जैसे मान लीजिए कि आप एंटर प्रेस करते हैं और शिफ्ट एंटर प्रेस करेंगे तो ऊपर की तरफ जाएंगे। ऐसे आप टैब करते हैं, शिफ्ट टैब करेंगे तो पीछे की तरफ आएंगे। तो एरो की को मूवमेंट करने के लिए आप इसका भी इस्तेमाल कर सकते हो और टैब और शिफ्ट टैब का भी इस्तेमाल कर सकते हो। और ये जो शॉर्टकट की हमने बात की है, ये शॉर्टकट आपके सिर्फ Excel में ही नहीं, वर्ड, पावर पॉइंट, हर किसी में शॉर्टकट को निकाल सकते हो। और मैं अपनी क्लासेस में शॉर्टकट का जिक्र ज़्यादा नहीं करता हूँ, क्योंकि मैं पूरा काम माउस से करता हूँ, क्योंकि मैं अगर ट्रेनिंग देते समय अगर शॉर्टकट से इस्तेमाल करूँगा तो आपको पता नहीं चलेगा, इसलिए हम ज़्यादातर माउस से ही इस्तेमाल करते हैं। लेकिन हम शुरुआती क्लास में ही शॉर्टकट्स के बारे में बता देते हैं। तो प्लीज़ आप लिमिटेशन को स्टडी कर लीजिए, शॉर्टकट को स्टडी कर लीजिए। अगली क्लास में हम डिस्कस करेंगे Excel की सेटिंग्स के बारे में। तो Excel के सेटिंग्स के बारे में हम एक बार डिस्कस करेंगे।